हेलो फ्रेंड, नमस्कार। desi kitchen में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड, आज हम बना रहे हैं macaroni, मसाला macaroni. चलिए फ्रेंड, अगर हमारा चैनल आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन प्रेस करें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। देखिए, हमने एक bowl ली है macaroni, दो हरी मिर्च और तीन लिए हमने टमाटर medium size के और आठ से दस लहसुन की kaliya और दो medium size की प्याज। चलिए फ्रेंड, अब हम सबसे पहले हम macaroni को उबाल लेंगे। अब इसमें डालेंगे डेढ़ bowl पानी, एक चम्मच नमक और एक उबाल आने तक हम इसको पका लेंगे। चलिए फ्रेंड, जब तक हमारी macaroni उबलती है तब तक हम जो हमने सब्जियाँ ली है उनको काट लेते हैं। प्याज को हम लंबा और बारीक काटेंगे। देखिए फ्रेंड, प्याज टमाटर हमारे कट कर हो गए तैयार और इधर हमारी macaroni भी उबल चुकी है, बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसको छान लेते हैं और ठंडे पानी से वॉश कर लेते हैं। देखिए, हमने छान लिया और वॉश कर लिया। हमारी macaroni एक कर एक एक हो गई। चलिए अब हम बनाते हैं मसाला। मसाला बनाने के लिए हम एक बड़ा चम्मच oil लेंगे और एक चम्मच लेंगे जीरा और एक पिंच hing. जीरे को हम अच्छे से ब्राउन होने तक भून लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन का सिर्फ कच्चापन ख़त्म होने तक ही भूनेंगे। देखो फ्रेंड, लहसुन हमारा भुन चुका है। अब इसमें डालते हैं हरी मिर्च और साथ ही डालते हैं इसमें प्याज। प्याज को भी ले लेंगे और प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। देखिए फ्रेंड, प्याज हमारी भुन चुकी है। अब इसमें डालते हैं टमाटर। टमाटर को सॉफ्ट होने तक हम भून लेंगे। देखिए, टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए। हम इसमें डालते हैं मसाले। मसालों में सबसे पहले लेंगे नमक स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, चिली फ्लेक्स एक चम्मच। और अब हम इसको अच्छे से मसालों को भूनते हुए चला लेंगे और अच्छे से मसालों को भून लेंगे। देखिए फ्रेंड, मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब इसमें हम डालते हैं एक चम्मच वाइट विनेगर और एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे हम सोया सॉस और एक बड़ा चम्मच डालेंगे इसमें tomato सॉस और अच्छे से हम मिला देंगे। एक चम्मच डालेंगे इसमें garam masala और एक चम्मच लेंगे हम macaroni मसाला।
एक चम्मच macaroni masala लेंगे और अच्छे से इसको मिलाते हुए, देखिए फ्रेंड, अब हम इसमें मिलाते हैं macaroni जो हमने उबाल कर रखी हुई है। अब macaroni को हम अच्छे से मिला लेंगे। देखिए macaroni हमने अच्छे से मिला ली है और अब हम इसमें डालते हैं गार्निशिंग के लिए। देखिए macaroni हमारी बन चुकी है। अब इसमें डालते हैं गार्निशिंग के लिए हरा धनिया और अब हम इसको निकालते हैं सर्विंग बाउल में। देखिए फ्रेंड, macaroni हमारी बनकर हो गई है तैयार। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को शेयर करें।